इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. CTDT 12.5-40 tablet में दो दवाएं हैं. ये दोनों ही उच्च रक्चाप को नियंतरत करने में मदद करती हैं. रक्चाप को कम करने से आपको भविश्य में दिल का दौरा या स्ट्रोक होने के जोखिम को क करने में मदद मिलती है. CTDT 12.5-40 tablet को खाने के साथ या खाने के बिना भी ले सकते हैं. खुराक आपकी स्थिती और दवा के प्रती आपकी प्रतिक्रिया पर निर्भर करेगा. इसे हर दिन एक ही समय पर लेने की कोशिश करें. इस दवा को तब तक लेते रहना महत्वपून है जब तक कि आपका डॉक्टर आपको न कहे. इसमें एक मूत्रवर्धक यानि की पानी की गोली होता है और ये आपको अधिक पेशाप करेगा. इसलिए बिस्तर पर जाने के चार घंटे के भीतर इस दवा को लेने से बचना सबसे अच्छा है. इस दवा का अधिक से अधि का खत्रा बढ़ सकता है. सबसे आम दुषप्रभाव चक्कर आना है. अन्य दुषप्रभाव मतली, दस्त, सिर्दद और परिवर्तित रक्त लिपिद. बार बार पेशाब आना इस दवा का साइड इफेक्ट नहीं है. ये क्लोथालिडोन का उदेश है और आपके को बताएं कि क्या आप दुषप्रभावों से परेशान हैं या वे दूर नहीं होते हैं. अपनी खुराक को समायोजित करना या किसी अन्य दवा की कोशिश करना संभव हो सकता है. गर भावस्था के दौरान इस दवा की सिफारिश नहीं की जाती है और अगर आपको किड्न धन्यवाद. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.